दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, general awareness के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए जनरल नॉलेज, general awareness के टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, शिक्षक भर्ती, tt एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को आप स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। और चैनल को यदि अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। और दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में सॉल्व कर सकते हैं, आप एक प्रैक्टिस सेट के रूप में इसको सॉल्व कर सकते हैं और आपको लास्ट में अपना स्कोर भी ज़रूर बताना है। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सिंपल है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? दोस्तों इसका आंसर पता है तो आप बताइए। तो भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है दोस्तों भाखड़ा बांध, जो कि ये सतलज नदी पर बना है। ये नदी याद रखिएगा, सतलज नदी पर, ठीक है। ये बिलासपुर ज़िले में स्थित है, ठीक है। इसका नामकरण जो है दोस्तों भाखड़ा गांव पर किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि इससे जो लाभान्वित राज्य हैं वो हैं पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश की विद्युत आपूर्ति से की जाती है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, सबसे भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? भाखड़ा बांध। वहीं दोस्तों बात करें अगर हीराकुंड बांध की, तो इससे क्वेश्चन पूछा था हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो ये हीराकुंड बांध स्थित है ओडिशा में महानदी पर। किस नदी पर है? महानदी पर है हीराकुंड बांध ओडिशा में। सरदार सरोवर बांध की बात करें तो ये नर्मदा नदी पर स्थित है। टिहरी बांध कहाँ है दोस्तों? टिहरी बांध स्थित है उत्तराखंड में, टिहरी नामक स्थान पर, ठीक है, टिहरी जिले में उत्तराखंड में। तो ये आपको ये फैक्ट याद रखना है। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? भाखड़ा बांध स्थित है सतलज नदी पर, नदी भी याद रखना है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का सबसे लंबा नदी बांध कौन सा है? अभी हमने देखा सबसे ऊंचा बांध, अब सबसे लंबा नदी बांध कौन सा है? तो ये दोस्तों हीराकुंड बांध। मैंने आपको बताया हीराकुंड बांध सबसे लंबा नदी बांध है। ये कहाँ स्थित है? ओडिशा में महानदी पर स्थित है, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट, ये पॉइंट जरूर याद रखना है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, अलमाटी बांध किस राज्य में स्थित है? अलमाटी बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों अलमाटी बांध ये स्थित है कर्नाटक में, ठीक है। किस नदी पर है ये अलमाटी बांध? तो आपको याद रखना कृष्णा नदी पर है। क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया जाता है अलमाटी बांध किस नदी पर है, तो यह कृष्णा नदी पर, कहाँ पे? कर्नाटक में, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट, ये पॉइंट भी जरूर याद रखने हैं, ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। चलिए दोस्तों, यदि आपसे क्वेश्चन आ रहा है तो आप हमारे साथ सॉल्व जरूर करें, नहीं आ रहे तो हमारे साथ आप लास्ट तक बने रहें। एक एक क्वेश्चन मैं आपको याद करा दूँ, टोटल 25 क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे।
मेट्टूर बांध किस नदी पर बना है? फिर हमारा अगला क्वेश्चन, मेट्टूर बांध किस नदी पर बना है, इसका आंसर आप जरूर बताइए। तो मेट्टूर बांध बना है दोस्तों ये तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में कावेरी नदी पर, ठीक है, ऑप्शन बी कावेरी नदी पर तमिलनाडु में है। राज्य याद रखिएगा तमिलनाडु में है, कावेरी नदी पर, ठीक है। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? तो इसका आंसर आप पता है तो बता सकते हैं। चलिए इसका बता देते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है वुलर झील, कहाँ स्थित है, किस राज्य में? जम्मू कश्मीर में। और अगर बात करें दोस्तों डल झील की यहाँ पे, तो डल झील भी कहाँ स्थित है? ये भी श्रीनगर जम्मू कश्मीर में स्थित है। दोस्तों यहाँ पे लोकटक झील के बारे में आपको कुछ महत्वपूर्ण इंटरेस्ट, इंटरेस्टिंग फैक्ट बता देता हूँ। ये जो लोकटक झील है दोस्तों तैरती हुई झील है, दुनिया की एकमात्र तैरती हुई झील है। और इसी झील में दोस्तों दुनिया का एकमात्र तैरता नेशनल पार्क है, उसका नाम है कीबुल नामजाओ, ठीक है, कीबुल नामजो इसका नाम है, जो कि दुनिया का एकमात्र तैरता नेशनल पार्क है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। लोकटक किस राज्य में है? ये लोकटक झील मली मणिपुर में है, ठीक है, मणिपुर में है। तो आपको ये भी राज्य इसका याद रखना है, ये क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनता है, ठीक है। तो भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है? ये है वुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर स्थित है, ठीक है। और लोकटक झील कहाँ स्थित है? मणिपुर में। ये दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान इसमें स्थित है, कीबुल लामजाओ। तो ये पॉइंट आप जरूर याद रखिएगा। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, उमियम झील किस राज्य में स्थित है? उमियम झील ये किस राज्य में स्थित है? काफ़ी टफ क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता है तो बता सकते हैं। तो ये दोस्तों मेघालय में, ठीक है, उमियम झील किस राज्य में स्थित है? मेघालय में, याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील सांभर किस राज्य में स्थित है? तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप बता सकते हैं इसका आंसर। तो विश्व प्रसिद्ध खारे जल की झील सांभर दोस्तों स्थित है राजस्थान में, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, राजस्थान। चलिए राजस्थान में भी हाल में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें वहाँ के सीएम कौन बन गए हैं? अशोक गहलोत। और डिप्टी सीएम कौन बन गए हैं? सचिन पायलट। इसके साथ साथ अपन थोड़ा सा करंट से भी रिलेट कर देंगे ताकि आपको चीज़ें रिवाइज हो जाएं, ठीक है, आपको पता ही होगा, ठीक है। चलिए राजस्थान के गवर्नर कौन है? कल्याण सिंह है। राजस्थान की राजधानी जयपुर, पिंक सिटी। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के किस राज्य में फुल्लहर झील स्थित है? किस राज्य में फुल्लहर झील स्थित है बताइए, इसका आंसर पता है तो। ये है यूपी में, ठीक है, यूपी में। फुल्लहर झील कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, सीएम योगी आदित्यनाथ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा? सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा आपको बताना है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। जोग जलप्रपात, ठीक है, जोग जलप्रपात है, कर्नाटक में स्थित है ये, ठीक है। जोग जलप्रपात कहाँ स्थित है, किस राज्य में? कर्नाटक में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण निम्न में से किस नदी पर किया गया है? भारत की पहली प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? बार बार पूछा गया एग्जाम में क्वेश्चन है ये, और काफ़ी सिंपल भी है, तो आप बता सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी पर, ठीक है, दामोदर नदी पर। इस परियोजना का नाम भी है दामोदर नदी घाटी परियोजना, ठीक है, ये आप जरूर याद रखिएंगे, दामोदर। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अपन देख चुके, रिपीट हो गया। जायकावाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? जायकावाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? दोस्तों गोदावरी में, ठीक है, जायकावाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? गोदावरी में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? नागार्जुन सागर परियोजना, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? कृष्णा नदी पर, ठीक है, आंध्र प्रदेश में, ठीक है, कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत में स्थापित प्रथम नेशनल पार्क कौन सा है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि उत्तराखंड में है स्थित है, ठीक है, नैनीताल उत्तराखंड में। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ स्थित है? भारत का पहला तितली उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित दोस्तों बन्नरघट्टा जैविक उद्यान बेंगलुरु, ठीक है, इसका नाम बन्नरघट्टा जैविक उद्यान कहाँ? बेंगलुरु में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, तोताई हिंद के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तोतिये हिंद के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों अमीर खुसरो को तोताई हिंद के उपनाम से जाने जाते हैं, ठीक है, अमीर खुसरो। भरतनाट्यम नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? भरतनाट्यम नृत्य नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से? इसका आंसर आपको पता है तो बता सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार एग्जाम में पूछा गया railway SSC एग्जाम्स में। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी तमिलनाडु का, ठीक है, तमिलनाडु से संबंध भरतनाट्यम नृत्य तमिलनाडु। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? आपको बताना है कि वायुयान के टायरों में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हीलियम, ठीक है, हीलियम का प्रयोग किया जाता है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? रसायनों का राजा किसे कहा जाता है आपको बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल को, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल को। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम, ठीक है, ऑप्शन बी एल्यूमिनियम, ठीक है, ये आप पॉइंट याद रखिएगा। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सबसे हल्की धातु कौन सी है? आपको बताना है सबसे हल्की धातु कौन सी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लिथियम। लिथियम सबसे हल्की धातु है, ठीक है, लिथियम सबसे हल्की धातु है। हमारा अगला क्वेश्चन है, सबसे भारी धातु कौन सी है? सबसे भारी धातु, सबसे भारी धातु कौन सी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन डी ऑस्मियम। ऑस्मियम सबसे भारी धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरा कोयला के नाम से किसे जाना जाता है? भूरा कोयला।
इसका आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ। करेक्ट आंसर हो जाएगा लिग्नाइट। लिग्नाइट को भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है। बांस को किस में वर्गीकृत किया जाता है? वृक्ष, घास, झाड़ या अपतृण? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों घास, ठीक है, बांस को घास में वर्गीकृत किया जाता है। फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन है, तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है किससे? तारपीन का जो तेल होता है ये प्राप्त किया जाता है दोस्तों चीड़ से, ठीक है, चीड़ से, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। चलिए तो ये थे दोस्तों जनरल अवेयरनेस के, जनरल नॉलेज के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस। यदि आपने पूरा सॉल्व किया तो अपना स्कोर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। देखते हैं किसका टॉप स्कोर रहता है, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखिए। साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें सभी मित्रों के साथ, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, वो भी सॉल्व करें। चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर लें, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, लाइक कर लें और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और दोस्तों railway SSC और अन्य एग्जाम के लिए जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Pancham publication की बुक मैंने आपको बताई, वो आप परचेस कर सकते हैं। मात्र ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की बुक है, फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है Online Study Point सब्सक्राइबर्स के लिए, ठीक है। काफ़ी यूज़फुल बुक है, उसमें टेन प्रैक्टिस सेट भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।